घर में अगर आलू मटर की सब्ज़ी बना ले तो बच्चे जो होते हैं मुँह टेढ़ा कर लेते हैं या उन्हें ऐसे पसंद नहीं आता है, उन्हें ऐसा लगता है रेस्टोरेंट स्टाइल नहीं बनी, ढाबा स्टाइल नहीं बनी। तो देखिए फ्रेंड्स, एकदम सिंपल मसालों से मैंने ये रेस्टोरेंट स्टाइल या फिर ढाबा स्टाइल आलू मटर की मैंने सब्ज़ी बनाई है। ये एकदम कम मसाले डालकर मैंने इसे बनाया है और एकदम जो टेस्ट है बिल्कुल उसी तरीके से बनेगा। इसमें ना ही मैंने प्याज यूज़ किया है, ना ही मैंने लहसुन यूज़ किया है, फिर भी इसका जो टेस्ट है बहुत ही गज़ब का टेस्ट है फ्रेंड्स। एक बार इस तरीके से ज़रूर बना के देखिएगा आप ये जो आलू मटर की सब्ज़ी है। अगर बच्चों को इस तरीके से आप बना के देते हो तो यकीन मानिए वो हमेशा आपको इसी तरीके से, इसी प्रोसेस से आलू मटर की सब्ज़ी बनाने को ज़रूर कहेंगे। इसे आप पूड़ी के साथ, पराठे के साथ और फुल्कों के साथ खा सकते हैं बड़े आराम से, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसे हम टिफ़िन में और लंच बॉक्स में भी आराम से दे सकते हैं। एकदम एकदम डिलीशियस और एकदम सुपर सब्ज़ी हमारी बनके रेडी होती है। एक बार अगर कोई खा ले तो बार बार खाएगा फ्रेंड्स। इसे कैसे बनाया देखिए मैंने यहाँ पे मैंने दो आलू ले लिए है मीडियम साइज़ के और इसे मैं कुकर में डाल दूँगी। कुकर में डालने के बाद मैं देखिए इतना कटोरी भर के मैं इसमें पानी ऐड कर दूँगी और मैं इसका कुकर का ढक्कन बंद करके दो सीटी ले लूँगी। अब मैंने मिक्सर का एक छोटा सा जो पॉट होता है, जो जार होता है, वो ले लिया है। इसमें मैंने तीन टमाटर देखिए इस तरीके से काट कर डाल दिए हैं। टमाटर मैंने एकदम रेडिश पके हुए लिए हैं, बहुत ही अच्छे टमाटर हैं स्वाद में। और देखिए इसके अंदर फिर मैं थोड़ा सा जो धनिया है इसमें से थोड़ा सा धनिया मैं यूज़ कर लूँगी, हरा धनिया हमारा, और अब हम इसमें पॉट में डाल देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए एक इंच का मैंने अदरक ले लिया है और अदरक को इस तरीके से बारीक बारीक टुकड़ों में काट लिया है। इस तरीके से काट कर हम मिक्सी के जार में डाल देंगे। और एक हरी मिर्च ली है, ये मिर्च बहुत तीखी है इसलिए मैंने एक ही ली है। और देखिए इसके बाद में मैंने दो काली मिर्च ली है। ज़्यादा मसाला नहीं यूज़ करेंगे हम, जो कम है पर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। दो दा, दालचीनी, दो लौंग और एक मैंने यहाँ पे इलायची ली है, ये हरी इलायची है। आप चाहो तो जो काली इलायची, बड़ी इलायची होती है वो भी आप ले सकते हो। इसका भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और उसका भी टेस्ट आता है। अब इसे हम पीस लेंगे, पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, टमाटर अपना पानी छोड़ते हैं। देखिए उसमें मैंने पीस लिया है, ऐसा कलर इसलिए आया है क्योंकि हमने मिर्च और हरा धनिया डाला है। इसके बाद में देखिए कढ़ाई मैंने रख दी थी गैस के ऊपर और अब ये गर्म हो चुकी है। इसमें हम दो चम्मच तेल डाल देंगे। इसके बाद में तेल गर्म हो चुका है, इसमें अब हम फ्रेंड्स राई डालेंगे एक छोटी चम्मच, एक छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे और एक छोटी चम्मच हम सौंफ डालेंगे। इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें ये। और देखिए वन फोर्थ चम्मच हम हींग और दो छोटी चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाला है। फिर कुछ पत्ते मैंने मीठे नीम के डाल दिए हैं और जो हमने टमाटर की ग्रेवी पीस ली थी वो हम इसमें ऐड कर देंगे।
और इसे हम चलाते रहेंगे। देखिए, ये फास्ट आँच पर मैंने पाँच मिनट तक इस तरीके से ही चलाया है। जो गैस की फ्लेम है वो पाँच मिनट तक फास्ट रखेंगे हम और ऐसे चलाते रहेंगे। तुरंत ही टमाटर अपना तेल छोड़ना चालू कर देंगे या जो मसाले हैं, देखिए एकदम अच्छे से और बिल्कुल कढ़ाई में लगेगा नहीं। हम कंटिन्यू अगर हिलाते हैं तो बहुत ही अच्छे से टमाटर जो है तेल छोड़ देंगे, मसाला एकदम अच्छे से और परफेक्ट बन के रेडी हो जाएगा। इस तरीके से अगर हम भूनते हैं टमाटरों को, इस तरीके से अगर तेल आता है फ्रेंड्स, तेल छूट जाता है तो हमारी जो सब्ज़ी है हंड्रेड परसेंट एकदम ज़बरदस्त ढाबा स्टाइल या होटल स्टाइल बन के रेडी ज़रूर होगी। देखिए कितना अच्छा और बढ़िया तेल छूट चुका है, एकदम टमाटर हमारे अच्छे से सिज चुके हैं, इसके अंदर पक चुके हैं। अब हम अगली प्रोसेस करेंगे फ्रेंड्स। इसमें देखिए पहले तो मैं थोड़ी सी मिर्च पाउडर डाल दूँगी, आप चाहे तो दो चम्मच भी डाल सकते हो, या फिर मैंने दो चम्मच भर के धनिया पाउडर डाला है। और देखिए यहाँ पे मैंने नमक डाला है स्वादानुसार। इसके बाद में फ्रेंड्स देखिए मैंने ये जो है एक कप भर के मैंने ताज़े मटर ले लिए हैं, एकदम फ्रेश मटर है, आप फ्रोज़न के भी यूज़ कर सकते हो, बट ता, ताज़े मटर का जो टेस्ट होता है थोड़ा सा अलग होता है, आप ज़रूर डालिए। इस ठंडी के मौसम में बाज़ार में जो मटर है बहुत ज़्यादा मात्रा में आते हैं, तो आप उसका वो यूज़ करके ये सब्ज़ी का आनंद लीजिए। अब देखिए ये जो पॉट है, पॉट में कुछ मसाला रह गया था, उसके अंदर मैंने एक कप भर के पानी डाल दिया और अब वही पानी हम सब्ज़ी में ऐड कर देंगे। और देखिए ढक्कन रख के मैं एक पाँच मिनट के लिए इसे उबाल आने के लिए छोड़ दूँगी। जो गैस की फ्लेम है हमारी मीडियम है और पाँच मिनट के बाद देखिए इस तरीके से उबाल आ चुका है। देखिए थोड़ी सी जो तर्री है हमारी इस सब्ज़ी को थोड़ी सी ऊपर आ चुकी है। अब हम फ्रेंड्स क्या करेंगे, ये मेरे दो जो मैंने दो आलू उबाल लिए थे, ये उबले हुए दो आलू है, ये इस तरीके से मैंने काट ली है, ज़्यादा स्मैशी टाइप नहीं है ये, बस उबल चुके हैं और उसका छिलका निकाल के हमने टुकड़े इस तरीके से करके इसमें डाल दिए हैं। ज़्यादा गल गल जाएँगे तो वो सब्ज़ी में एक से मिक्स हो जाएँगे। देखिए अब ढक्कन रख दूँगी मैं और पाँच मिनट तक इसे देखिए मैंने छोड़ दिया था। पाँच मिनट तक हम मीडियम आँच पे ऐसे ही इसे उबलन देंगे ताकि जो आधे कच्चे आलू है और जो हमारे हरे ताज़े मटर है वो दोनों भी एक साथ अच्छे से सिज जाए, पक जाए। देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारी सब्ज़ी एकदम बन के रेडी हो चुकी है फ्रेंड्स खाने के लिए। बस इस तरीके से आलू दिखने चाहिए साबुत और जो हमारे हरे मटर है वो भी दिखने चाहिए। एकदम अच्छे से बन चुकी है। टमाटर भी जो है अच्छी तरीके से गल के मसाला तैयार हो गया था हमारा। एकदम टेस्टी मसाला बन चुका है फ्रेंड्स, आप ज़रूर इस तरीके से बनाइए। टमाटर का जो टमाटर है ना, ज़्यादा खट्टे मत यूज़ कीजिएगा, जो नॉर्मल टमाटर है आप वो यूज़ कीजिएगा ताकि जो सब्ज़ी है हमारी खट्टी ना बने। अगर खट्टी बन भी जाए तो उसमें गुड़ डाल के हम उसे बना एडजस्ट कर सकते हैं। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।